नमस्कार दोस्तों, Boldsky में आपका स्वागत है। आठ मार्च से चैत्र माह की शुरुआत हो रही है। होलिका दहन के दो दिन बाद भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है। साल में दो बार भाई दूज पर्व मनाया जाता है। एक कार्तिक महीने में दीपावली के दूसरे दिन, वहीं दूसरा चैत्र महीने में होली के दूसरे दिन। भाई दूज भाई बहन के प्यार का प्रतीक है। इस पावन पर्व पर बहनें अपने भाई को tilak लगाकर उनकी लंबी उम्र, उनके अच्छे स्वास्थ्य और उज्जवल भविष्य की कामना करती हैं। ऐसे में आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे होली के बाद भाई दूज के कुछ जरूरी नियम जिनको आपको भूलकर भी नजरअंदाज नहीं करना है। आपको बता दें, आठ मार्च को होली खेली जा रही है। इस दिन रात में छह बजकर पैंतालीस मिनट से दूज तिथि शुरू हो जाएगी, लेकिन भाई दूज का त्योहार उदया तिथि में मनाया जाता है, इसलिए उदया तिथि नौ मार्च को आने के कारण भाई दूज नौ मार्च को मनाया जाएगा। तो चलिए आपको बताते हैं अब कुछ जरूरी नियम। किस दिशा में बिठाकर करना चाहिए भाई का तिलक। तिलक करते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि भाई का चेहरा उत्तर या उत्तर पश्चिम दिशा में से किसी एक ओर हो, वहीं बहन का चेहरा उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए। इस दिशा में तिलक करना और करवाना शुभ माना जाता है। इसके अलावा किस तरह तिलक करना है ये भी जान लीजिए। जहां तक संभव हो कोशिश करें कि भाई दूज पर भाई सोफे और कुर्सी पर बैठने की बजाय जमीन पर चौक पर बैठें। ऐसा करना बेहद शुभ माना जाता है, इसलिए तिलक करने से पहले बहनें जमीन पर आटा या गोबर से चौक बना लें। चौक बनाते समय इस बात का भी ध्यान रखें कि चौक ऐसा बनाएं जिससे भाई का चेहरा उत्तर या पश्चिम दिशा में आए, वहीं बहन का चेहरा उत्तर पूर्व या पूर्व दिशा की ओर हो। इसके बाद चौक पर लकड़ी का पाटा रखकर उस पर भाई को बिठाएं। फिर बहनें खुद भी किसी आसन या पाटे पर बैठें और भाई के माथे पर तिलक लगाएं। भाई के हाथ में कलावा बांधकर दीपक जलाकर भाई की आरती करें। मिठाई खिलाकर भाई की लंबी आयु की कामना करें। इसके अलावा जो सबसे जरूरी बात है वो ये है कि भाई को तिलक करते समय कुछ खास बातों का ध्यान रखना है। तिलक के समय भाई या बहन काले रंग के कपड़े ना पहने, आपस में झगड़ा ना करें, घर में भी शांति का माहौल बनाए रखें। संभव हो तो बहनें तिलक करने से पहले तक उपवास करें, तिलक करने के बाद ही कुछ खाएं। उपहार का निरादर ना करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।